Google का नया earnings app आ गया है Taskmate जिसमें आप कुछ simple task perform करके कमाई कर सकते हैं टास्क में आपको कुछ questions मिलते हैं जिसके आपको answers देने होते हैं और सही answer पर आपको पैसे मिलते हैं एक task पर 10 रुपए से लेकर 70 रुपए तक मिलते हैं जिन्हें आप सिधे अपने bank account में withdraw कर सकते हैं अभी तक मैंने इसमें जितने भी task complete किये हैं उस पर मुझे 10 रुपए से लेकर 70 रुपए तक मिले हैं लेकिन हो सकता है कि इससे ज्यादा amount वाले task भी इसमें देखने को मिले तो इस वीडियो में मैं आपको taskmate application यूज़ करने का इससे पैसे कमाने का और पैसे bank account में withdraw करने का complete process दिखाने वाला हूँ तो चैलिए शुरू करते हैं पिले स्टोर से taskmate application इंस्टॉल कर लेना है इसका लिंक आपको वीडियो के description में मिल जाएगा ओपन करने पर इस तरह का user interface देखने को मिलेगा इसमें आप एक Gmail ID चूज़ करेंगे और Get Started पर किलिक करेंगे इसमें आप अपनी language चूज़ करेंगे इसमें अभी waiting list चल रही है तो आपको wait list जॉइन करनी होगी जिसके लिए आप join wait list पर किलिक करेंगे आपके सामने agreement आजाएगा आप accept agreement पर किलिक करेंगे इसके बाद अपनी location को register करेंगे register location location access करने की permission मांगेगा आप allow कर देंगे अगर आपके पास gst number है तो इसको आप yes करेंगे वरना no कर देंगे इसके बाद next जो जो languages आपको आती है वो आपको यहाँ पर choose कर लेनी है इस तरह से आप select कर लेंगे maximum आप three language यहाँ पर select कर सकते हैं इसके बाद submit wait list में आपको add कर लिया गया है इसके बाद जब आपको चुना जाएगा तो आपकी email id पर notification send कर दिया जाएगा इसके बाद आपको इस तरह से एक email मिल जाएगा जिसमें आप देख सकते हैं congratulations आपको taskmate join करने के लिए invite किया गया है invitation मिलने में आपको काफी time लग सकता है जैसे कि मैंने taskmate wait list को दो महीने पहले join किया था और अब जाकर मुझे invitation मिला है जब तक आपको invitation नहीं मिलता है तब आपको सिर्फ wait करना होगा और जैसे ही आपको इस तरह से invitation email मिल जाएगा तो आप taskmate application में login करके task perform करके earning कर सकते हैं अब जैसे कि मुझे invitation मिल गया है तो मैं उसी email id से यहाँ पर login करूँगा get started इसमें अपनी language choose करेंगे Hindi या English आपके सामने agreement आ जाएगा इसको आप accept करेंगे इससे पैसे कवाने के लिए आपको task complete करने होते हैं इसमें आपको दो तरह के task मिलते हैं field task और sitting task sitting task आप घर बैठे बैठे complete कर सकते हैं और field task के लिए आपको बाहर field में जाना होता है जैसे कि मुझे sitting task complete करना है तो sitting task पर click करेंगे आपके सामने task आ जाएगा जैसे कि आप द setting task में इस तरह आपसे questions पूछे जाते हैं आपको सही answer choose करना है और next करना है इसी तरह आपके सामने questions आते रहेंगे और आप उनका right answer select करके next करते रहेंगे एक task मैंने complete कर लिया है और आप यहाँ देख सकते हैं 7 rupees add हो चुके हैं इसी तरह से आपके सामने और भी task आते जाएंग इसमें आप देख सकते हैं किस task को complete करने पर आपको कितने पैसे मिलेंगे जैसे कि इस task को complete करने पर 70 rupees मिलेंगे इससे आप जो भी कमाई करेंगे वो आप UPI के थुरू सीधे अपने bank account में withdraw कर सकते हैं अपनी UPI ID add करने के लिए आप 3 dot पर click करेंगे इसमें आपको link UPI account का एक कमाई करेंगे वो आप सीधे अपने bank account में withdraw कर सकते हैं जैसे आपके पास कम से कम 100 rupees का balance हो जाएगा तो इसको आप अपने bank account में withdraw कर सकते हैं जैसे कि मेरे पास 7 rupees है तो यहाँ पर मैं एक और task complete कर देता हूँ आपके सामने task का title आ जाएगा start earning पर click करेंगे इस तरह आपके सा answer नहीं पता है तो आप इसको skip भी कर सकते हैं जैसे कि मैंने task complete कर लिया है तो 10 rupees यहाँ पर add हो चुके हैं balance withdraw करने के लिए आप यहाँ profile पर click करेंगे अपने bank account में balance withdraw करने के लिए cash out पर click करेंगे तो balance आपके bank account में credit कर दिया जाएगा सो इस तरह से आप task mate application में task complete करके कमाई कर सकते हैं आई होग के वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो like करिए अपने friends के साथ share करिए और अगर आपके मन में कोई confusion है तो आप नीचे comment करके पूर सकते हैं